थाली बजवा कर थाली छीनी, जी हाँ, ये आप पढ़ रहे हैं। और नीचे तस्वीरें आपको दिखा दूं कि ये पुराने ज़माने में जो है हमने देखा है कि किस तरीके से महिलाएं जो हैं वो चूल्ह पर जो है खाना पकाती थी। और यहाँ पर देखिए, और एक वक्त रहता था कि रोटी जो है प्याज और मिर्ची के साथ खाई जाती थी। और क्योंकि महंगाई का दौर जो है वो शुरू हो चुका है, महंगाई लगातार बढ़ रही है और आम इंसान की कमर जो है वो टूट रही है, तो उसके चलते जो है अब कहीं ना कहीं वो ज़माना फिर आ जाएगा। यहाँ पर कांग्रेस के महिला विंग के जो लोग हैं यहाँ पर आज प्रदर्शन कर रही हैं ये सभी महिलाएं, और बीजेपी के खिलाफ जो है कहीं ना कहीं प्रदर्शन किया जा रहा है, क्योंकि एक बड़ा सवाल ये है कि जिस तरीके से लगातार महंगाई बढ़ रही है, महंगाई दर बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं वो एक समस्या बन रही है। चूल्हे पर रोटी पकाई जा रही है, सिलेंडर बहुत महंगा हो गया है, एक गृहिणी के लिए बहुत मुश्किल है कि किस तरीके से घर चलाएगी। क्या कहेंगी?
दो वक्त की महिलाओं के लिए रोटी जुटाना मुश्किल हो गया है। महंगाई से हमारी महिलाएं इतनी त्रस्त हैं। मोदी जी बहुत बड़े बड़े वादे करते हैं कि करोड़ों की बातें करते हैं, पर दुकानें पकौड़ों की खुलवाते हैं। आप देखें, सरसों का तेल भी 200 रुपये लीटर जो है वो हो गया है। एक मिनट
जी, पानी।
200 रुपये का सरसों का तेल जो है वो पार कर गया है। 83% सोयाबीन का जो तेल है वो उसमें वृद्धि कर दी गई है। मोदी जी की सरकार जो है सिर्फ टैक्स, एक्साइज ड्यूटी, वैट लगाने में व्यस्त है। 4 लाख करोड़ की लूट की गई है एक्साइज ड्यूटी लगाकर पेट्रोल पर। अगर ये कोविड कंपनसेशन 10% भी उसमें से दे तो हर एक परिवार के हिस्से 10 लाख रुपए आता है। ये बातें बड़ी बड़ी करते हैं कि सबका साथ सबका विकास। साथ तो लोगों ने पूरा दिया, पर विकास जो है सिर्फ इन्होंने अडानी अंबानी का किया है। आज हर वर्ग जो है वो सड़कों पर उतरा हुआ है अपनी परेशानियों से निजात पाने के लिए। और भाजपा सरकार जो है वो हमेशा <clears throat> जो है लोगों को आश्वस्त करती है। हमें आश्वासन नहीं चाहिए इनका, हमें चाहिए खाना, कपड़ा और अपने बच्चों का मुस्तकबिल। 890 रुपये का सिलेंडर है, पहले पूरा घर चलता था 890 रुपये का, आज एक सिलेंडर की कीमत 890 रुपये हो गई है।
जब कांग्रेस की सरकार थी, बीजेपी धरने पर आ जाती थी, प्रदर्शन करती थी, सिलेंडर अगर महंगा होता था तो लगातार प्रदर्शन होते थे। आज उन्हीं की सरकार है और सिलेंडर 900 रुपए की कीमत छू रहा है, पर बात नहीं हो पा रही।
तब सिलेंडर 400 रुपये था और स्मृति ईरानी जो है वो बाहर बैठ के प्रदर्शन किया करती थी। आज चुप क्यों है? आज देखें कि हर सब्जियां और तेल, आटा, चावल सबकी कीमतें जो है आसमान को छू रही हैं। अब भाजपा को बोलना चाहिए कि हमारा देश जो है कैसे आगे चलेगा, गरीब लोग अपना निर्वाह कैसे कर पाएंगे। हमारी महिलाएं इतनी ज़्यादा त्रस्त हैं कि आज रोती हैं कि उनके बच्चों से रोटी बच्चों के मुंह से रोटी का निवाला छीन लिया गया है।
बच्चों के मुंह से रोटी का निवाला छीन लिया गया है। आपके हाथ में ये रोटी है, प्याज है, मिर्ची है, ये क्या लगता है कि अब आने वाले दिनों में इसी से गुजारा करना पड़ेगा?
मैडम बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि देखो 200 रुपये से पर सरसों का तेल है, तो सब्जियां आसमान छू रही हैं, तो हमें तो यही लगता है कि आज हम रोडों पे इसीलिए आए।
प्याज का रेट भी बड़ा महंगा हो रहा है।
बिल्कुल मैडम, प्याज भी आज 40 से ऊपर है, तेल के दाम 200 से ऊपर हैं, तो आज हमें यही महसूस हो रहा है कि यही खा के हमारा हमें पेट भरना है।
इनका तो ये कहना है कि यही खाकर पेट भरना है। और जिस तरीके से हमने देखा है कि चूल्ह पर रोटी बन रही है, भाई चूल्ह पर जो पुराना ज़माना है वो है, माना पुराने ज़माने में जो है होता था, पर आज जिस तरीके से महंगाई है कमर तोड़ रही है, एक महिला के लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है। आप क्या कहेंगे, किस तरीके से घर परिवार चलता है?
यही है कि अब फिर से हमें चूल्हे पे बनाना पड़ेगा, सिलेंडर तो इतना महंगा हो गया तो कैसे चक्कर चले।
मोदी जी ने तो कहा था कि मैं भाई स्मोकलेस जी,
मोदी जी तो कह रहे थे मैं गरीबी गरीबी हटाऊंगा, गरीबी कहाँ, उन्होंने तो गरीबों को हटा दिया, हटा दिया तो और क्या क्या करेंगे गरीब, इतना जुल्म हो रहा है गरीबों पर, क्या क्या करेंगे हम?
उन्होंने गरीबों को ही हटा दिया।
और रोटी और प्याज से ही गुजारा करेंगे ना, इतनी मुश्किल है, तेल इतना महंगा हो गया, सिलेंडर देखो कितना महंगा हो गया, अब चूल्हे पे ही बनाना पड़ेगा और क्या करेंगे हम सब, ठीक है ना।
जी।
और
तो भाई मोदी जी ने गरीबी हटाने का वादा किया था, पर यहाँ पर गरीबों को ही हटा दिया है, ऐसा इन महिलाओं का कहना है। क्योंकि ये महिलाएं जो हैं वो महिलाएं हैं जो अपना घर चलाने के लिए जो है तुस केह् रोटी बनान लगियां?
आहो।
कुदे आस्तै बना रही हैं?
एह् दिक्खो हां, मेरी गल्ल सुनो, तुसें सुनेआ होना, सुना दे हे भाई जम्मू साढ़ा स्मार्ट सिटी बनना ऐ।
आहो।
लब्भा दा तुसेंगी स्मार्ट सिटी?
ते एह् चुल्ल उप्पर रोटी बनाई स्मार्ट सिटी बनी जाना?
उ'ऐ ते असेंगी ते निं ना आई ऐ, ते अस पुच्छा ने आं अज्ज भाई सानूं ते आखेआ हा स्मार्ट सिटी बनानी ऐ।
अच्छा।
ते स्मार्ट सिटी ते असें लकड़ियें उप्पर आह्नी ओड़ेआ, चु'ल्ली उप्पर आह्नी ओड़ेआ, जेह्ड़े शायद साढ़ी
एह् मोदी होरें आखेआ नी कि चुल्ल बंद होई जानी, एह्दे कन्नै बमारियां लगदियां, सिलंडर हर घर पुज्जना।
आहो, आखेआ ते ऐ हा, पजाया केईं घरें उ'नें सिलंडर, पर ओह् इक्कै बारी पुज्जेआ, हून अग्गुआं कुत्थुआं भरान?
हां ते हां
अग्गुआं बी ते भराना नी उ'नें। ते इक बारी आह्ला सिलंडर हून ओह् जिन्नी देर तक मोदी होर रौह्ङन उन्नी देर ते चलना निं ऐ।
एह् बी खड़े दा कि सारी चीजां मैंह्गियां ते जुल्ले जेह्ड़े आ ओह् सस्ते होई दे अजकल, गल्लां बड्डी बड्डियां ते बस
हां, इत्थै इस सरकार च जुमले गै मिले न, होर कुछ निं मिलेआ। एह् दिक्खी लैओ, लकड़ी आई गेई, सुक्के फुलके आई गे, एह् दिक्खो प्याज आई गेआ, एह्दे कन्नै ते हून फुलके खाने न असें।
जुमले तुं'दे बी लब्भे। ते एह् तुसें अपने घर आस्तै रोटी बनानी जां मोदी सरकार आस्तै रोटी पकान लगी ओ?
एह् अस सरकार लेई बी बना दे ते भैने तुं'दे लेई बी बना दे, तुं'दा बी ते इ'यै हाल ऐ। तुस दस्सो हां, जे स्कूटी रक्खी दी ऐ ते स्कूटी दा पेट्रोल केह् भाऽ पुज्जी गेआ, ते रुट्टी ते तुं'दे घर बी पकदी ऐ, ते गैस कुत्थै पुज्जी गेई ऐ, ते सिलंडर कुत्थै पुज्जी गेआ?
हां, 100 रपेऽ पुज्जी गेआ, साढ़े घर ही पकदी ऐ, गैस बी पुज्जी गेई, सारा कुछ
ते इस वास्ते असें आखेआ भी सारे इक्कै ओह्दे च न इस बेल्लै लपटोए दे, ते पकाने आं फुलके सुक्के ते खन्ने आं प्याजा कन्नै।
हां। ते मैं
में आखेआ भैनां भ्राऽ बी खान साढ़े कन्नै बेहियै।
हून सुक्के
हां जी।
मैं हून इद्धर प्याज बी मैंह्गा होई गेदा ते फुलके
ते एह् बी खोई लैना ना उ'नें, इ'यै ते होआ दा। तुस दिक्खा दे ते ऐ थाली चा बल्लें बल्लें चीजां निकलियां न, हून एह् बी जा दा ना, तां ते दिक्खो इन्ना हारा रक्खे दा।
बड़ा मुश्किल होई जाना, बच्चे नूं तंग करना, बच्चे नमीं नमीं चीजां मंगदे खाने।
ते उ'ऐ ते सारी गल्ल ऐ, सारा उ'ऐ ते समस्या पेदी ऐ। हून बच्चें दा केह् करना? अच्छे दिन आखेआ हा इ'नें, अच्छे दिन होई गे, नौकरी बिन, पढ़ाई बिन, रुट्टी बिन, पानी बिन, टैक्स हर इक चीज उप्पर लग्गा दा, ते टैक्स लगदा जा दा, ते इ'यां फिर सारियां चीजां जानियां उठी। हून दिक्खो फिर केह् करना। अच्छे दिन अस आखने जे एह् अच्छे दिन हे ना, जे एह् अच्छे दिन न ते भगवान सानूं ओह् साढ़े भैड़े दिन गै देई ओड़े। जदूं 300 रपेऽ दा, 350 रपेऽ दा सिलंडर हा, सानूं ओह् भैड़े दिन, भैड़े दिन ओह् मंजूर न, एह् अच्छे दिन निं। राम राम, एह् अच्छे दिन नेईं।
राम राम जी, ये अच्छे दिन नहीं। हाँ जी।
ना मिगी सिलंडर मिलेआ, ना मिगी कक्ख मिलेआ। मेरा कोई कमाने आह्ला बी निं। मेरे बच्चे दो मरी गे, घर आह्ला मरी गेदा, मिगी दित्ते दा कक्ख निं, कक्ख निं।
सरकार ने आखेआ सारे घर
कक्ख निं दित्ते दा। मिगी कक्ख निं दित्ता। मेरे दिक्खेओ जाइयै घर, दो मुड़े मेरे जवान मरी गे, कक्ख निं, घर आह्ला मरी गेदा।
सुना आपने इन महिलाओं की आवाज़ को, जहां पर ये साफ तौर पर कह रही हैं कि भाई मोदी सरकार के अच्छे दिन तो आए नहीं, परंतु इनके बुरा दिन जो है वो शुरू हो चुके हैं, क्योंकि वक्त जो है एक बार फिर अपने आप को दोहरा रहा है। जब पहले के अगर बात करें तो चूल्ह पर रोटी पकाई जाती थी, अब वही चीज़ें एक बार फिर देखने को मिल रही है, क्योंकि इस बार जो है महंगाई ने कमर तोड़ दी है। एक आम व्यक्ति के लिए इस समय अपने घर का पालन पोषण करना कितना मुश्किल हो गया है, ये तस्वीरें यहाँ पर साफ कर रही हैं। और ये महिलाएं तो साफ कर रही हैं कि सिर्फ मोदी जी ने अच्छे दिन लाए हैं, बिना रोटी के, बिना सब्जी के, और अब सूखी रोटी खाने को ये लोग मजबूर हैं। आपकी क्या राय है, ज़रूर साझा कीजिएगा। तब तक के लिए बने रहें The Earth News के साथ।